हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 32 करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है गणित। ये वर्कशीट 22 नवंबर 2021 की है। आज की वर्कशीट में हम राशियों की तुलना के बारे में समझेंगे। आज की वर्कशीट में हम सिर्फ क्वेश्चन आंसर करते हैं, इसके एक्सप्लेनेशन के लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे जिसमें आपको बहुत अच्छे से इसको समझाया जाएगा। तो आज की वर्कशीट में देखो, बस इतना बात समझो कि परसेंटेज के लिए क्या कहा जाता है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। जब भी आपको कोई नंबर दिया गया है उसमें परसेंटेज है तो आपको क्या करना है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन देखो, अनुमान लगाइए कि आपकी आकृति में कितने भाग को छायांकित किया गया है और फिर छायांकित क्षेत्र का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो देखो यहाँ पे टोटल कितना है, one two three four five six seven eight. यहाँ पे टोटल जो पिक्चर्स है वो कितनी है, एट। तो और कलर कितनी है, सिक्स। तो six by eight multiply by hundred हमने इस तरह से कर दिया। अब इसको जब आप कट करोगे, टू के टेबल से कट करो तो कितना आएगा, थ्री यहाँ पे आ जाएगा और फोर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद फोर को इससे काटोगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो आपका आंसर फर्स्ट का कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट। ठीक है, अब सेकेंड आंसर देखते हैं हम। देखो यहाँ पे टोटल पिक्चर कितनी है, फोर है, टोटल बॉक्स कितने हैं, फोर है और कलर कितना है, वन। तो इसको हम क्या करेंगे, वन बाय फोर को हंड्रेड से हम क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो इसको काटेंगे जब कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा सेकंड का, ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसका आंसर कितना हो जाएगा सेकंड का, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो ये था फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम देखते हैं इसका सेकंड क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया है, सेकंड क्वेश्चन को ध्यान से समझना है, बहुत ही आसान है, एक्सप्लेनेशन के लिए अलग से वीडियो बनाया जाएगा। ट्वेंटी किमी का ट्वेंटी परसेंट हमें क्या करना है, ट्वेंटी किलोमीटर का हमें क्या निकालना है, ट्वेंटी परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट के लिए हम क्या करेंगे, ट्वेंटी डिवाइडेड बाय हंड्रेड कितना है, ट्वेंटी किलोमीटर। तो हमने ट्वेंटी किलोमीटर यहाँ पे कर दिया। तो देखो एक जीरो से ये जीरो कटा, एक जीरो से ये जीरो करा, हम ये वाला क्वेश्चन कर रहे हैं तो कितना आ जाएगा, फोर किलोमीटर। सेकंड का फर्स्ट में क्या आ जाएगा, फोर किलोमीटर। ठीक है, सेकंड देखो इसका क्या है, वन किलोग्राम का सेवेंटी फाइव परसेंट। हमें क्या करना है, वन किलोग्राम का सेवेंटी फाइव परसेंट। तो हम पहले यहाँ पे लिखेंगे वन किलोग्राम किसके इक्वल है, थाउजेंड ग्राम के। ये बात आपको यहाँ पे लिखनी पड़ेगी क्योंकि ग्राम में हमारा आंसर आएगा। ठीक है, अब हम लिखेंगे seventy five divided by hundred into thousand. आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, अब हम इसको जब कट कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सात सौ पचास ग्राम हमारा यहाँ पर आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा सेकंड क्वेश्चन, ध्यान से समझ के करिएगा। अब देखते हैं हम यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट देखो क्या कहा गया है। आपको क्या करना है, निम्नलिखित को प्रतिशत में बदले। आपको क्या करना है, इसे प्रतिशत में बदलना है। तो प्रतिशत में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो फर्स्ट का देखो क्या होगा, पॉइंट सेवेंटी फाइव है, तो पहले हम ये पॉइंट हटाएंगे और यहाँ पे हमने क्या किया, हमने यहाँ पे हंड्रेड लगा दिया। अब हम इसको क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये दोनों जीरो आपस में कट जाएगी, तो आंसर कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं सेकंड हम यहाँ पे करते हैं इसका एक बटा पाँच को हमें क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है। तो सीधा सा हम क्या कर देंगे, इसको हम क्या कर देंगे, हंड्रेड से गुना कर देंगे। तो गुना करेंगे तो कितने पे कट जाएगा, यहाँ पे ये कट जाएगा बीस पर, ठीक है। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पर, बीस परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा थर्ड क्वेश्चन। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कहा गया है, निम्नलिखित को साधारण भिन्न और दशमलव में बदलें। आपको क्या करना है, साधारण भिन्न में भी बदलना है और दशमलव में भी बदलना है। तो देखते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, फिफ्टी। फिफ्टी हमने क्या किया, फिफ्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड, ठीक है। तो एक जीरो से एक जीरो कट गई, कितना आया वन बटे टू। तो ये तो हमारा आ गया साधारण भिन्न में। अगर हमें इसे क्या करना होगा, दशमलव में बदलना होगा तो क्या आ जाएगा पॉइंट जीरो टू, क्या आ जाएगा यहाँ पर पॉइंट जीरो, ठीक है। हम ऐसे कटेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये इसका आंसर आ जाएगा। सेकंड देखो इसका क्या कहा गया है, इसका सेकंड पार्ट में वन जीरो फाइव को हमें क्या करना है, दशमलव में बदलना है। तो पहले तो इसका दश भिन्न में बदलेंगे तो कितना आ जाएगा इसका इक्कीस बटे बीस। अगर इसको जब काटोगे तो क्या आ जाएगा इक्कीस बटे बीस, ये हमारा भिन्न में आया। और दशमलव के लिए हमारा आएगा वन पॉइंट जीरो फाइव, ये हमारा इसका सेकंड का आंसर हो जाएगा। तो ध्यान से करना है, आज की वर्कशीट में एक बार फिर बता देती हूँ, सिर्फ क्वेश्चन आंसर किए गए हैं, एक्सप्लेनेशन के लिए आपके लिए वीडियो बना दिया जाएगा। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को जरूर चेक करवाइए। Thank you guys.